JusticeForRahul आपने देखा होगा किस तरीके से ट्रेंड कर रहा है। कई सारे लोग लिख रहे हैं कि JusticeForRahul. वरुणा गांव की घटना है। वरुणा गांव यानी कि बिहिया थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है और बिहिया थाना क्षेत्र में अभी हम लोग बिहिया थाना में हैं। बिहिया थाना के सामने हम आपको दिखा रहे हैं कि आखिर वो मामला, होली का जो रात का मामला था, आखिर वो हुआ क्या था, किस तरीके से क्या कुछ हुआ और क्यों पुलिस जो है, थाना अध्यक्ष महोदय जो हैं वे सामने हैं, इन्होंने गोली या इनके पिस्टल से गोली चली, क्या मामला हुआ कि राहुल के पेट में जाके गोली लगी और वो एडमिट जो है वो पारस हॉस्पिटल में हो गया। ये सारी चीज़ें हम जानने के लिए यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। आप बिहिया थाना देख सकते हैं, बिहिया थाना के ये थाना अध्यक्ष महोदय हैं और इन्हीं को कई सारे जो हैं उधर के जो राहुल की तरफ से उनकी माँ हो, उनके घर के लोग हो, या आप कैंडल मार्च देख रहे हैं तो कई सारे लोग कह रहे हैं कि इनको, इन पे जांच हो, इनके, इन पे कार्रवाई हो, क्यों आखिर कार्रवाई नहीं हो रही है। लेकिन हम यहाँ पे भी आए तो हमें कई कुछ चीज़ जानने को मिले। ऑन रिकॉर्ड ये लोग बहुत कुछ नहीं बता रहे हैं और नहीं बताना चाह रहे हैं, लेकिन हम इनसे जब ऑफ रिकॉर्ड हमसे इनसे बात हुई तो इन्होंने बताया कि हमारे पुलिसकर्मी जो हैं वो दो-दो पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। एक पुलिसकर्मी के सर पे 12 या 15 टाका भी पड़ा हुआ है और दू-, दूसरा पुलिसकर्मी जो है उसके ब्रेन में इनर चोट है, जो कि वो अभी एडमिट आरा के समय हॉस्पिटल में जाके ब्रेन के जो डॉक्टर हैं उनसे चेकअप उनका चल रहा है। तो आप फोटो भी देख सकते हैं दोनों पुलिसकर्मी का। ये पक्ष आप सोच रहे होंगे कि AshaEkBharat क्यों रख रही है, इसलिए रख रही है कि जब हमने कैंडल मार्च दिखाया और जब हमने इनके ऊपर सवाल उठ रहे थे उसकी भी बातें चलाई और उन लोगों ने जो जो सवाल उठाए वो सारी चीज़ें हमने दिखाई थी। तो उन समय, उस समय भी पूछा गया कि आखिर आपने एक पक्ष क्यों चलाया। तो कई सारे पब्लिक डिमांड के बाद हम इस थाने में पहुंचे हैं और इस थाने में भी हम इनका पक्ष जानने के लिए आए, लेकिन ये सब अभी बता नहीं रहे हैं क्योंकि कारण जो है अभी ये जो जांच का विषय है और एसपी महोदय या उच्च अधिकारी जो भी होंगे उन्होंने अभी मना किया होगा, वो उन्होंने अभी इनसे कोई भी स्टेटमेंट लेने के लिए इनको मना किया है। तो अभी जांच का विषय है और जांच होने के बाद कई सारी बातें और कई सारी परतें जो है वो खुलने जा रही है। उसके पहले पुलिस का पक्ष ये है कि ये लोग दो पक्षों में जब लड़ाई हुई थी वहाँ पे वरुणा गांव में, तो ये वहाँ पे जाके उन लोगों को बचाना चाह रहे थे। बचाने के लिए ये लोग पहुँचे। जो एक पक्ष था जिसको चोट आई है वो आरा से पटना के पीएमसीएच में पहुंच गया, यानी कि आरा में पहला एडमिशन उसको हुआ, उसके बाद वो पटना पीएमसीएच में पहुंच गया, उसे सर पे चोट आई है और कई जगह चोट आई है, तो उसे बचाने के लिए थाना पहुंची। थाना जब वहां पे पहुंची तो वहां पे दो घर से गाली गलौज की आवाज़ आई। ये लोग जाके पूछना स्टार्ट किए तो उसके बाद वहां से लोग जो हैं इनके ऊपर हमला कर दिए और इनका एक पुलिसकर्मी जो है उनका पिस्टल वहाँ पे पचपन साल के कोई है, उनका पिस्टल जो है खींच लिया गया वहाँ के लोगों के द्वारा। और उसके बाद आगे का क्रम ये हुआ कि ये लोग जान बचा के वहाँ से भाग गए। भागने के बाद उच्च अधिकारियों को बताया, फिर उच्च अधिकारी जो है स्पेशल टीम गठन किए और टीम गठन करने के बाद एक बजे, एक या डेढ़ बजे वरुणा गांव फिर से ये पहुंचे पिस्टल रिकवरी करने के लिए, क्योंकि पिस्टल जो है वो सरकारी आ, सरकारी यंत्र है और सरकारी यंत्र को पक, आ, अपने काबू में करना और अपने कब्जे में करना इनका राइट है। तो ये गए, गांव में जाने के बाद क्या कुछ हुआ वो आपने सुना ही होगा। लेकिन इनका जो है, इनका पक्ष जो है, ये इनका कहना है, पुलिस का जो कहना है ऑफ रिकॉर्ड, ऑन रिकॉर्ड की मैं नहीं बात कर रहा हूँ, ऑफ रिकॉर्ड इनका कहना है कि जिस तरीके से वहाँ पे हम पहुँचे तो पिस्टल जो है उसी गांव में प्राप्त हुआ और उसी गांव से हमें पिस्टल रिकवरी करने के बाद हम फिर वहां से लौट आए। तो खबर यहीं तक, जितने भी हम एक्सप्लेन किए हैं ये पुलिस का पक्ष हमें यहाँ पे आके मालूम पड़ा चला और ये पक्ष भी दिखाना हमारा कर्तव्य है और वो पक्ष भी दिखाना हमारा कर्तव्य है जो कि हमने वहाँ पे कैंडल मार्च में दिखाया था। और भी जो पक्ष है उनका वो हम आपको आगे भी दिखाएंगे, अपडेट करेंगे कि आखिर जो पीड़ित है उनका क्या दिक्कत है, उनको किस तरीके से क्या कुछ है मामला है। और ये थाना और पुलिस का पक्ष जो था वो इस एपिसोड में था। खबर यहीं तक। आपका प्यार समर्थन लगातार मिल रहा है, इसके लिए शुक्रिया, धन्यवाद। जरूर बताइएगा आपको क्या लगता है, कौन सही है कौन गलत है, किस तरीके से किस पे कार्रवाई होनी चाहिए और कहाँ क्या गलती हुई है, क्योंकि ये होली के दिन का मामला है। होली के दिन आपको पता है कि क्या कुछ होता है Bihar में और किस तरीके से होली मनती है, ये सारी चीज़ें आपको पता है। मैं थाना के सामने हूँ, मैं ये सच बताने से कभी नहीं हिचकूंगा कि Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है या नहीं है, ये आपको ज़रूर पता होगा। और पूर्ण रूप से शराबबंदी का मतलब आप भी समझ सकते हैं कि Bihar में किस तरीके से शराब की बिक्री होते आ रही है। थाना भले उसको पकड़ रही है, लेकिन फिर भी जो लोग हैं वो थाना, जो लोग हैं वो शराब की बिक्री लगातार कर रहे हैं। कई सारे लोगों का जेल, कई सारे लोग सलाखों में भी गए हैं, पकड़ाए भी हैं, दारू भी पकड़ाया है, लेकिन पूर्ण रूप से जो शराबबंदी कहा जा रहा है वो अभी तक पूरे Bihar में नहीं हो पाया है। जय हिंद, जय Bihar. मैं रैना सिंह, बिहिया थाना से आपके लिए।
आपका अपना AshaEkBharat को सब्सक्राइब करिए भैया, और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूले, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा।